आदरणीय दोस्तों नमस्कार, मैं मनु। किसी ने बिल्कुल सत्य कहा है, एक अलग ही पहचान बनाने की आदत है मेरी, तकलीफों में भी मुस्कुराने की आदत है मेरी। आज मैं बात कर रहा हूं ऐसे व्यक्तित्व के बारे में जो सत्रह वर्ष की आयु में ही जल जहाज के साथ जुड़ गए तथा कप्तान के ओहदे पाकर कालांतर में जल पुरुष ही नहीं जल कुबेर बन बैठे। परंतु उन जलनायकों की भांति वह शख्स देश न ढूंढ स्वयं को ढूंढ निकाला तथा वह उस जैसे व्यापारी न बन अपितु ज्ञान और रचनाओं का प्रसारण और प्रकाशन किए, कविताओं के संकलन सहित कई पुस्तकों का प्रणयन किए। तो वहीं करीबन साठ देशों का न केवल भ्रमण किए अपितु इतनी ही भाषाओं के जानकार भी है। संघर्षशील जीवन के बारे में उनका कहना है, अकेला भारतीय था और वह भी सत्रह साल का तब मैं, न कुछ सोच न समझ न कोई रास्ता दिखाने वाला, बस सब कोई हावी होने को तैयार और एक गलती होने भर की देर की कि मैं गलती करूं और घर भेज दिया जाऊं। पर डटा रहा, परेशानी झेलता रहा और चौदह महीने घर से दूर रहने के बाद जब घर लौटा तो सीना चौड़ा और वजन दस किलो कम था। किशोर से मर्द बना दिया गया था। कठोरतम दुनिया ने मुझे और भी सिखा दिया। अच्छी चीज होती है ठोकर खाकर शीघ्र ही उठ खड़ा हो जाना। दोस्तों बताते चलूं कि वे लेखक भी हैं और उन्हें साहित्यिक क्षेत्र में कई सम्मान व पुरस्कार भी प्राप्त हो चुके हैं। जीवन में आए मुश्किलों के वक्त उनके सहयोगी कौन-कौन रहे, इस बारे में उनका कहना है, हर इंसान जिनसे मैं मिला, हर व्यक्ति जिसने मुझे गिराया, वह मेरा मार्गदर्शक है। जिसके भी चेहरे पर पाया उन्हें किताब में उतार दिया और मिथ्या बातों में जिसने भी मुझे लजाया, मेरी कलम को उन्होंने ही चमकाया। परंतु माँ बाप, भाई और भार्या न होते तो मेरा मंजिल अधूरा ही रह जाता। उन्होंने ही रास्ता दिखाया, आगे बढ़ते रहने की प्रेरणा दी। खासकर मेरी अर्धांगिनी जिसने मेरे कानों फुसफुसाई, आगे बढ़ते रहे, हम पीछे हैं, खड़े हैं, गिरने न देंगे तुझे। हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं श्रीमान कुणाल नारायण उनियाल के बारे में। उनके साहसिक कार्यों को हम तहे दिल से प्रणाम करते हैं, नमन करते हैं। प्रेम से आभार।